इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन ज़रूर पेज करें हलो दोस्तों आप समीका मारे चैनि स्टेडी रूप एजिगेशन में स्वागत हैं आज के इस वीडियो में हम 36 गर सिक्षक भरती के लिए मैथ्स का एक महत्मों टॉपिक संख्या पाधरित प्रश्णों को देखेंगे तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं पहला प्रश्ण दिया गया है 78,379 दिये गए अंक में 3 और 8 का इस्थानी मान और जाती मान गयाद किजिए इस प्रश्ण में 3 का इस्थानी मान गयाद करना है और 8 का जाती मान तो इस संख्या का इस्थानी मान ग्याद करने के लिए आपको सबसे पहले अंको लिख देना है अंक यहाँ पर तीन है तीन के पीछे में जितने भी अंक है उतने 0 डाल देना है अर्थात यहाँ पर तीन का इस्थानी मान 300 होगा और जाती मान वही अंक होती है तो 8 का जाती मा आठ ही होगा अगला प्रस्ण देखते हैं 5,22,435 में 7 और 3 के इस थाणि मानों का अंतर कितना है यहाँ पर 7 का आपको इस थाणि मान ग्याद करना है और 3 का इस थाणि मान और इंदोनों का अंतर ग्याद करना है साथ के स्थानी मान साथ के बाद तीन अंख है तीन जिरो डाल देंगे तो ये साथ के स्थानी मान निकल गया और तीन के पीछे एक अंख है तो एक जिरो डाल देंगे तो ये तीन का स्थानी मान हो जाएगा तो इसे घटा देते हैं जिरो से जिरो गया यहां पर आएगा आपका 7 यहां पर आएगा आपका 9 और यहां पर आएगा 6 6970 साथ और तीन के स्थानी मानों का अंतर 6970 होगा अगला प्रस्ण है दो संक्याओं का लगुत्म स्मापवर्त तस्था महत्तम स्मापवर्त क्रमसह 84 और 21 LCM 84 है और ECF 21 है प्रश्ण में आगे बोला है यदि इन संख्याओं का अनुपाद दिया गया है एक अनुपाद 4 तो इसको आपको X ले लेना है पहली संख्या X और दूसरी संख्या 4X आपको बताना है कि बड़ी संख्या कौन सी होगी तो यहाँ पर 4X कमान गयाद करना है तो सबसे पहले हमें X कमान गयाद करना पड़ेगा तो इसके लिए एक रिलेशन होता है LCM और ECF को आप मल्टिप्लाई कर दोगे तो राइट साइड में भी आपका इन संख्याओं का गुड़न फल हमें प्राब्त होगा तो इसे लिख लेते हैं लगुत्तम स्मापर तक गुड़ा महत्तम स्मापर तक बराबर पहली संख्या गुड़ा दूसरी संख्या यह इसका फार्मूला होता है तो वैल्यू पूट कर लेते हैं 84 आपका लगुत्तम है और 21 महत्तम है बराबर पहली संख्य एक सह है और दूसरी संख्य चार एक सह है इन दोनों को आपास में गुड़ा कर देंगे तो यह हो जाएगा चार एक से स्क्वाइर यहाँ पर आपको मिला चार एक स्क्वाइर एकवल टू इन दोनों को ऐसे ही रहने देंगे 84 गुड़ा 21 ये जो 4 है वो नीचे चल जाएगा तो नीचे ले आते हैं इसे कटा देते हैं 4 एक कम 4, 4 दूना, 4 एक कम 4 यहाँ पर 21 गुड़ा 21 आया मतलब x square आपको मिला 21 गुड़ा 21 अर्थाथ x कमान मिलेगा आपको 21 तो इस प्रकार आप x का value ग्याद कर सकते हैं आपको प्रशन में बड़ी संख्या बोला है तो 4 x कमान ग्याद करना है तो एक के जगा 21 रख देंगे तो आपको एंसर मिल जाएगा 84 तो बड़ी संख्या होगी आपकी 84 अगला प्रशन दिया है दो संख्याओं का लगुत्तम स्वापर तक 30 और महत्तम स्वापर तक 5 है उन में से एक संख्या 10 है तो दुसरी संख्या ग्याद कीजिए यहाँ पर भी वही रिलेशन यूच करना है LCM गुड़ा HCF बराबर पहली संख्या 1 नमबर Multiplyed 2 नमबर यहाँ पर LCM है आपका 30 HCF है 5 बराबर पहली संख्या है 10 और दुसरी संख्या को X ले लेंगे यह आपका नीचे जाएगा तो यहाँ पर आजाएगा आपका 10 0 से 0 कटा फिर आपको इसको गुड़ा कर देना है तो आपको X का value मिल जाएगा X का value मिला यहाँ पर 15 तो इस प्रकार आप ऐसे प्रश्णों को solve कर सकते हो अगला प्रश्ण है किसी संख्या का 30 प्रतिसत यदि 12.6 हो तो वह संख्या ग्याद किजिए यहाँ पर आपको लिखना है किसी संख्या को X ले लेना है इस संख्या का 30 प्रतिसत लेना है इस संख्या का 30 प्रतिसत दिया गया है 12.6 इसके बाद इसमें आप दसमलो हटाओगे तो दसमलो हटाने से आपका नीचे में 100 हो जाएगा यहाँ पर भी हम दसमलो को हटा लेते हैं दसमलों हटाने से आपका नीचे में 10 हो जाएगा तो कि दसमलों के बाद एक अंख है तो यहाँ पर 10 हो जाएगा अब इसे cross multiply कर लेंगे यह जो नीचे वाला है वो बगल में चल जाएगा तो यह हो जाएगा 126, गुड़ा 100, बटा यहाँ पर 10 पहले से है और बगल में यह जो 30 है वो आजाएगा अब इसे कटा देंगे 0 से आपका 0 कर जाएगा यह 0 से यह 0 कटा इसे कटा लेते हैं 3 एक कम, 3 चोग और 3 दुना तो आपको X का value मिला 42, तो वह संख्या 42 है अगला प्रश्न है किसी संख्या का 40 प्रतिसत, संख्या के 3 बटा 5 भाग से 15 कम है किसी संख्या का 40 प्रतिसत ले लेंगे, उस संख्या का 40 प्रतिसत, उस संख्या के 3 बटा 5 भाग से 15 कम है तो इस प्रकार आपको इसको arrange करना है प्रश्न में बोला है किसी संख्या का 40 प्रतिसत उस संख्या के 3 बटा 5 से 15 कम है तो आपको इस प्रकार अरेंज करना है आपको x का value ग्याद करना है x जो है वो संख्या होगी और अंत में उसका 80 प्रतिसत ग्याद करना है तो चले इसे solve करते हैं जो प्रतिसत है उसे हटा देंगे तो प्रतिसत हटाने से हमेशा नीचे में सौवाएगा यहाँ पर इसको भी solve कर लेते हैं यहाँ आपका कर जाएगा 0 से 0, 2 से कटाते हैं 2 दूना 4, 2 पंचे यहाँ पर आगे आपका 2x और यहाँ पर इस्तित है 3x भाएफाइब तो माइनस को इस सेड ले आते हैं और इसंको उस सेड ले जाते हैं तो माइनस 15 इस सेड आएगा तो प्लस 15 हो जाएगा उस सेड आपका पहले से बैलेबल है 3x भाएफाइब एक्स और यह वाला जो हिस्सा है वो उस सेट चल जाएगा तो माइनस हो जाएगा ये हो जाएगा 2X by 5 अब इसे माइनस कर देंगे आपका जो हर है वो समान है तो हर समान होने की स्थिती में आपका 5 ही आएगा उपर में 3X है और यहाँ पर 2X है दोनों को घटा देंगे तो केवाल X आएगा लेप्ट साइड में है आपका 15 अब इसे क्रोस मल्टिप्लाइ कर देंगे तो 15 पछे होता है 75 तो X का वैल्यू आपका आएगा 75 तो वह संख्या 75 है अब प्रश्न में आगे बोला है कि इस संख्या का 80 प्रतिसत ग्याद किजिए तो इस संख्या का 80 प्रतिसत ग्याद करने के लिए आपको जो संख्या मिली है 75 उसमें 80 प्रतिसत से गुड़ा करना है अर्थात प्रतिसत हटाओगे तो नीचे 100 हो जाएगा इसे कटा लेते हैं तो यह आपका आएगा 15 इसे कटाएंगे 5 से तो पाँच 20 हम होता है 100 इसे कटा लेते हैं 20 से कम 20 20 चोग तो आपका एंसर आए 60 15 चोग को गुड़ा कर देंगे तो आपको फाइनल एंसर आएगा 60 चलिए अगला कुश्चन देखते हैं यह इस वीडियो का आखरी प्रश्न है प्रश्न दिया गया है दो संख्या है 5 नुपात 7 के नुपात में है दो संख्या दी गई है जो की 5 नुपात 7 में है प्रत्यक संख्या में 8 जोड़ने पर नई संख्या का नुपात अगर हम इस संख्या में 8 जोड़ देंगे अंसर हर में तो हमें प्राप्त होगा 3 बटा 4 तो जब भी अनुपात वाले question आए तो आपको इसे x के form में लेना है 5x और 7x अब इसमें 8 जोड़ देंगे answer हर में तो answer हर में हम 8 जोड़ देते हैं तो हमें नए अनुपात प्राप्त होता है 3 बटा 4 इसे भी आप 3x 4x लिख सकते हो लेकिन यहाँ पर x से x कर जाएगा तो उसका कोई value नहीं है अब इसे आपको solve करना है cross multiply करते हैं 4 को जब आप 5x से multiply करोगे तो आपको मिलेगा 20x plus 4 को 8 से करोगे तो आपको मिलेगा 32 equal to इसे cross कर लेते हैं तो यह हो जाएगा 21x plus इसे cross कर देंगे तो यह हो जाएगा 24 आप number को एक सेड ले जाना है तो यहाँ पर अगर आप x को इस सेड ले जाओगे तो 20x में से x जब माइनस हो जाएगा तो आपको मिलेगा x अगर आप 24 को माइनस करोगे तो आपको मिलेगा 8 तो यहाँ पर x का value आये आपका 8 आपको पूछा है की मुल संख्या क्या है तो मुल संख्या थी 5x और 7x तो उसका value आपको रख देना है 5x यहाँ पर दिया गया है संख्या 5x और दुसरा 7x तो यहाँ x के जगा हम value पूट करेंगे तो ये हो जाएगा आपको 40 और दूसरी संख्या हो जाएगी 7 गुड़ा 8 तो 7 अठे होता है 56 तो पहली संख्या हमें मिली 40 और दूसरी संख्या हमें मिली 56 तो ये हुआ संख्या परधायत कुछ महतपूर प्रश्णा अगर आपको वीडियो अच्छे लगे होगी तो वीडियो के लाइक कीजिए और आगा में वीडियो प्राप्त करने के लिए हमाई चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए धर्माइब